जय हिंद साथियों, गुड मॉर्निंग। आज है आपका 18 अक्टूबर और आपका फ्राइडे का दिन है, यानी कि कल आपको रिवीजन करना होगा। तो आज जो है आपको क्या-क्या पढ़ना है मैं बता दूं। रीजनिंग में क्या, सबसे पहले हम लोग मैथ और रीजनिंग की बात करते हैं। UPSI ऑब्लिक NTPC का क्या, UPSI क्योंकि NTPC के लिए भी मिनिमम आपको 6 मंथ मिलने वाले हैं, तो इन दोनों का मैथ रीजनिंग तो साथ में लेके चल रहा हूं, और जीके के लिए NTPC का जीके आप खुद से पढ़ने का प्रयास करिएगा, ठीक है। तो चलिए बताता हूं। मैथ में आज आपको मैंने दिए हैं लगभग 36 से 40 क्वेश्चन। मैथ में 36 से 40 क्वेश्चन मैंने दिए हैं। ये आपका NTPC का प्रीवियस ईयर है नंबर सिस्टम का, और ये लास्ट पार्ट होगा नंबर सिस्टम का। उसके बाद आपको खुद से ही जो क्वेश्चन कराए गए हैं उनको रिवीजन करने होंगे। फिर बात करें रीजनिंग का, जो है आपको कोडिंग डिकोडिंग का, NTPC का प्रीवियस ईयर, क्योंकि सबसे पहले मैंने UPSI का प्रीवियस ईयर कराया एक सौ सतासी क्वेश्चन, तो अब NTPC का प्रीवियस ईयर आपको करना है 207 क्वेश्चन। तो ये दोनों मिला के लगभग लगभग आपके पास 400 क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग के हो जाएंगे। तब आराम से आपकी इतनी क्षमता हो जाएगी कि आप टेस्ट दे सकते हैं। क्या कर सकते हैं, टेस्ट दे सकते हैं। फिर बात करें हिंदी में, आपको UPSI स्पेशल हिंदी की बात किया जाए, हिंदी में आपको क्या करना है, संधि का जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने PDF डाला है Telegram Group में, क्या संधि का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, और पॉलिटी का छठवां चैप्टर का पार्ट 3, क्या पॉलिटी का छठवां चैप्टर का 6 नंबर चैप्टर का जो है आपको आज पार्ट 3 मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, पार्ट 3। कल मैंने पार्ट 2 डाला था, तो उसको खुद से पढ़िएगा। सैटरडे को जो है पार्ट 2 और पार्ट 3 दोनों का वीडियो बना दूंगा, और संडे को जो है क्या करेंगे हम लोग, जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे बन सकता है मैं उस पर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दूंगा। कम से कम मुझे लगता है नहीं कुछ तो 150 क्वेश्चन तो बन ही जाएंगे, लगभग लगभग ये मान के चलिए 150 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाएंगे। तो मैं इस पे जितना छठवां चैप्टर पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेगा वो आप लोगों को करा दूंगा। मिनिमम ये मान के चलिएगा 150 से ऊपर रहेगा। फिर बहुत बच्चे, अ, मूल विधि की बात कर रहे हैं, तो मूल विधि का रिवीजन पे जो है काम करेंगे, ठीक है। कल परसों बीएनएस का, यानी बीएनएस आपका इस हफ्ते में समाप्त हो गया है, एक वीडियो बचा हुआ है, तो प्रयास करूंगा मैं जो है कल एक वीडियो जो बीएनएस का बचा हुआ है उसका वीडियो बना दूं।
फिर उस पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको धीरे धीरे प्रोवाइड करते रहूँ, ठीक है। पॉलिटी आपका दो चैप्टर बड़ा था, इस वजह से बीएनएस पर काम नहीं कर पा रहे थे। अगले हफ्ते भी, भी जो है मूल विधि पे काम करना मुश्किल होगा, क्योंकि अगला जो पॉलिटी का चैप्टर आने वाला है वो भी बहुत बड़ा चैप्टर है, ठीक है। तो जब पॉलिटी का चैप्टर बड़ा हो जाएगा तो बीएनएस पे कम काम करेंगे। जब मैथ का चैप्टर बड़ा होगा, देखो जैसे मैथ का 36 क्वेश्चन दे रहे हैं तो रीजनिंग का 200 क्वेश्चन दे दे रहे हैं, हिंदी आपका थोड़ा लो लेवल स्टार्ट कर रहे हैं, तो मैनेजमेंट करके चलना पड़ेगा। अगर सभी चीज का कंटेंट ज्यादा दे देंगे तो फिर आप कवर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इस वजह से मुझे जिस हिसाब से लगता है, कल मैंने मैथ के लगभग 100 क्वेश्चन दिए तो रीजनिंग भी लगभग 100 दिए, आज मैथ का 36 दिया तो रीजनिंग 200 दिया। तो उस हिसाब से आप मैनेजमेंट को समझने का प्रयास करिए कि मैं चाह रहा हूं कि आपने जो पढ़ा है बीएनएस उसको बढ़िया से रिवीजन करिए, ठीक है। रिवीजन करने का समय मिल रहा है तो रिवीजन करिए, पॉलिटी को जो है रिवीजन करते हुए साथ में कवर करते हुए चलिए, क्योंकि और दो तीन चैप्टर इंपॉर्टेंट है। पॉलिटी जैसे ही आपका नवंबर में समाप्त हो जाएगा, आपके पास ज़्यादा कुछ बचेगा नहीं। पॉलिटी और आपका जो माइनर एक्ट मेजर एक्ट है, यहीं से क्वेश्चन ज़्यादा पूछते हैं। उसके बाद टॉपिक वाइज जो है हम लोग सिलेबस के अनुसार जो टॉपिक वाइज पूछा जाना है फिर उस पर काम कर लिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप टारगेट को ज़रूर फॉलो करिए, और हो सकता है आपका अक्टूबर समाप्त हो जाएगा तो नवंबर में मैं जो बोला था कि इतने बच्चों को व्हाट्सएप ग्रुप में ले आएंगे और उनको बीच में बात कर करके उनका रिजल्ट देखेंगे, कैसे वो टेस्ट दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उनको हर तरीके से मतलब सौ बच्चों को जो है, तो अगर जिस बच्चे का अक्टूबर तक का काम पूरा रहेगा उसी को मैं मतलब उस व्हाट्सएप ग्रुप में रखूंगा। तो आप चाहे पीछे हैं चाहे जो भी हैं वो आपके ऊपर है। इकतीस अक्टूबर तक आपका पाँच सितंबर से लेके इकतीस अक्टूबर तक जिस बच्चे का टारगेट पूरा होगा, मैं रैंडमली चेक करूंगा। जो भी कहेगा कि सर हमने हर टारगेट को पूरा किया है, मैं उसका रैंडमली चेक करूंगा दो तीन दिन का, अपने से डेट बोल दूंगा, इस डेट का मुझे दिखाओ आप पूरा किए हो कि नहीं, तो आपको दिखाना रहेगा, ठीक है। तो यही एक प्रोसेस रहेगा। तो जो बच्चा पीछे भी है मैं उसको बता दे रहा हूँ, इकतीस अक्टूबर तक आप अपना तैयारी करके रखिए, तभी आप व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो पाएंगे। तो जय हिंद, जय भारत।